नमस्कार, यहाँ पे आज हम बात करेंगे 2023 model Apache RTR 160 और Pulsar 150 के बारे में। दोनों ही गाड़ी दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है। आइए आपको बताते हैं क्या अंतर हमें देखने को मिलता है और कौन सी गाड़ी आपको लेनी चाहिए आज के समय में। तो यहाँ पर पल्सर के फ्रंट प्रोफ़ाइल की दोस्तों हम बात करेंगे, बजाज के लोगो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, वहीं आपको मिलता है अपाची के टीवीएस की ब्रांडिंग। एलईडी आपको दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल जाती है, डीआरएल, साथ ही आपको मिलते हैं फुल एलईडी हेडलाइट। और वहीं पल्सर में आपको दोस्तों हेलोजन हेडलाइट देखने को मिल जाती है बल्ब वाली इंडिकेटर के साथ। इसमें भी आपको दोस्तों बल्ब वाले इंडिकेटर देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको स्लीपर क्लच यहाँ पर देखने को मिलता है अपाची में और आपको नॉर्मल क्लच यहाँ पर देखने को मिलती है पल्सर में। तो आपको ऐसी कुछ फ्रंट प्रोफ़ाइल देखने को मिल जाती है पल्सर की और अपाची 160 की। गाड़ी के रियर प्रोफ़ाइल की हम बात करेंगे, पल्सर के 150 में आपको मिल जाते हैं बल्ब वाले टेल लैम्प और वहीं अपाची में आपको मिल जाती है दोस्तों यहाँ पर एलईडी वाली टेल लाइट, जो कि आपको काफी बेहतरीन लुक यहाँ पर दे रही है। रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाते हैं अपाची में दोस्तों, यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको सिंगल वाले ग्रैब रेल देखने को मिलती है, अपाची में आपको मिलती है स्प्लिट वाली ग्रैब रेल और पीछे भी आपको बल्ब वाले इंडिकेटर ऑफर की जा रही है। सीटिंग ऑप्शन की हम बात करेंगे, पल्सर के 150 में आपको दोस्तों दो वेरिएंट का ऑप्शन मिलता है। पहले आपको मिल जाती है स्प्लिट सीट का ऑप्शन और दूसरी आपको सिंगल सीट का ऑप्शन इसमें देखने को मिलता है। इसे दोस्तों आप ले पाएँगे डुअल डिस्क ब्रेक वाली अगर आप मॉडल लेते हैं और इसे आप ले पाएँगे अगर आप लेते हैं सिंगल डिस्क ब्रेक वाली मॉडल। और वहीं अपाची में दोस्तों आपको दोनों ही वेरिएंट में केवल सिंगल सीट का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। गाड़ी के Meter कंसोल की हम बात करेंगे, पल्सर में आपको दोस्तों एनालॉग के साथ डिजिटल का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलता है, जिसमें आप देख पाएँगे फ्यूल की इंडिकेशन, ट्रिप की जानकारी आपको देखने को मिलेगी। साथ ही दोस्तों आप देख पाएँगे स्पीड की भी जानकारी और आपको एनालॉग मिलते हैं आरपीएम Meter और सभी इंडिकेशन आपको दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल जाती है इस वाली फॉर्म में। वहीं अपाची की हम बात करेंगे, अब आपको इसमें देखने को मिलेगा फुल digital Meter, जिसमें कि आपको देखने को मिलेगी क्लॉक की जानकारी, साथ ही आपको तीन स्पोर्ट मोड यहाँ पर देखने को मिलती है, rain mode, urban mode, sport mode. Bluetooth की कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलती है, गियर पोजीशन इंडिकेटर आपको देखने को मिलेगा और जितने भी इंडिकेशन होते हैं left turn, right turn, FI के, एबीएस के, सारी की आपको लाइट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको मिलेगी लो फ्यूल वार्निंग की भी जानकारी। गाड़ी के साइड प्रोफ़ाइल के दोस्तों हम बात करें, काफी स्पोर्टी लुक आपको देखने को मिल जाती है दोनों ही गाड़ी की। मस्कुलर टैंक आपको पल्सर में भी देखने को मिलती है, डिजाइनिंग टैंक आपको अपाची में भी देखने को मिल जा रही है। और यहाँ पे आपको क्रोम का साइलेंसर देखने को मिल जाती है, पल्सर में आपको ब्लैक के दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। Pulsar 150 के फ्रंट टायर की हम बात करेंगे, सामने आपको मिलते हैं अस्सी सौ सत्रह के और वहीं अगर आप लेते हैं डुअल डिस्क वाली मॉडल, उसमें आपको सामने मिलते हैं नब्बे नब्बे सत्रह के ट्यूबलेस टायर। पीछे वाले टायर की दोस्तों हम बात करेंगे, यहाँ पर 150 की सिंगल डिस्क में मिलती है सौ नब्बे सत्रह के और डुअल डिस्क अगर आप लेते हैं उसमें मिलते हैं एक सौ बीस अस्सी सत्रह के ट्यूबलेस टायर। इसमें आपको ड्रम ब्रेक, डिस्क ब्रेक दोनों का ही ऑप्शन आपको देखने को मिलता है सिंगल चैनल एबीएस के साथ। वहीं अपाची की हम बात करेंगे, सामने आपको मिलेगी नब्बे नब्बे सत्रह की, पीछे आपको मिलेंगे एक सौ बीस सत्रह सत्रह के काफी वाइड टायर। इसमें भी आपको डिस्क और ड्रम ब्रेक ऑप्शन देखने को मिलता है सिंगल चैनल एबीएस के साथ। Pulsar 150 के डुअल डिस्क वाली मॉडल में आपको देखने को मिलती है फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन 37 mm की और वहीं सिंगल डिस्क ब्रेक वाली मॉडल की आपको देखने को मिलती है 31 mm की टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। इसके रियर की हम बात करेंगे, पीछे आपको ऑफर की जा रही है ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। वहीं अपाची के पीछे आपको देखने को मिल जाते हैं ट्विन शॉक एब्जॉर्बर, सामने आपको मिलते हैं टेलीस्कोपिक फॉक। गाड़ी के व्हील बेस की हम बात करेंगे वो आपको मिल जाती है तेरह सौ बीस एमएम के शानदार आपको देखने को मिल जाती है एक सौ पैंसठ एमएम की ग्राउंड क्लियरेंस। गाड़ी के वेट है करीबन 148 किलोग्राम, टैंक आपको मिल जाती है 15 लीटर की। अपाची की व्हील बेस आपको देखने को मिलती है तेरह सौ एमएम की, इसकी आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलती है 180 एमएम की। इसकी वेट है करीबन 138 किलोग्राम, 12 लीटर की आपको फ्यूल टैंक यहाँ पर इसमें ऑफर की जा रही है। यहाँ पर पल्सर के इंजन की हम बात करेंगे 149.5 सीसी का दोस्तों आपको इंजन यहाँ पर देखने को मिलता है। ये गाड़ी आपको पावर देती है 13.8 बीएचपी की, टॉर्क यहाँ पर जनरेट करती है 13.25 न्यूटन Meter की। 48 केएमपीएल दोस्तों Mileage कही जाती है, कुछ बदलाव हो सकते हैं। गाड़ी की Top Speed है 110 किलोमीटर प्रति घंटे की। अपाची की हम बात करेंगे, नया इंजन आपको देखने को मिला है 159.7 सीसी का, 16.04 पीएस की आपको पावर यहाँ पर देती है, टॉर्क जनरेट करती है तेरह सौ पचासी न्यूटन Meter की। 45 के Mileage कही जाती है, इसकी Top Speed है करीबन 107 किलोमीटर पर आवर की। अभी हमें पल्सर की 150 में तीन वेरिएंट ऑफर की जा रही है। पहली है नियॉन, जिसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख पांच हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख बाईस हजार रुपए से लेकर एक लाख पच्चीस हजार रुपए के अंदर ही। इसका सिंगल डिस्क ब्रेक वाली मॉडल की हम बात करेंगे, एक शोरूम कीमत है एक लाख बारह हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख उनतीस हजार रुपए से लेकर एक लाख बत्तीस हजार रुपए के अंदर ही। और ट्विन डिस्क ब्रेक वाली मॉडल की हम बात करेंगे, एक शोरूम कीमत है एक लाख पंद्रह हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख तैंतीस हजार रुपए से लेकर एक लाख पैंतीस हजार रुपए के अंदर ही। वहीं आपको अपाची में भी तीन वेरिएंट देखने को मिलती है। पहली है 160 ड्रम ब्रेक वाली मॉडल, जिसमें आपको मिलेगी सामने डिस्क ब्रेक, पीछे आपको मिलेगी ड्रम ब्रेक। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख सत्रह हजार, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख सैंतीस हजार रुपए से लेकर एक लाख चालीस हजार रुपए के अंदर ही। फिर इसके आपको मिलती है डिस्क ब्रेक वाली मॉडल, जिसमें आपको डुअल डिस्क ऑप्शन देखने को मिलता है। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख इक्कीस हजार, ऑन रोड कीमत आपको देखने को मिलेगी एक लाख इकतालीस हजार रुपए से लेकर एक लाख चौवालीस हजार रुपए के अंदर ही। और आपको इसमें तीसरी वेरिएंट यहाँ पर देखने को मिल जाती है डुअल डिस्क के साथ ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख चौबीस हजार, ऑन रोड कीमत आपको एक चौवालीस से लेकर एक सैंतालीस के बीच आपको देखने को मिलेगी। आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे पल्सर के 150 और अपाची के 160 में क्या हमें बदलाव यहाँ पर देखने को मिला है। यहाँ पर आपको थोड़े से ज्यादा लुक्स और नए फीचर आपको देखने को मिल रही है अपाची 160 में। यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको सभी जानकारी दे दी है, दोनों गाड़ी में आपको क्या अंतर देखने को मिलता है और किसमें क्या नया फीचर आया है। तो इस वीडियो को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा ऐसी ही जानकारी वाले वीडियोस कम समय में पाने के लिए। Thanks for watching, stay tune with Pawan.